हेलो दोस्तों, पहली ही ब्लागबस्टर मूवी से सबके दिलों में राज करने वाले रॉकी सूपरशाय यस के लाइफ स्टाल के विसे में आज हम चर्चा करेंगे तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं पायोग्रॉफी यस का रियल नेम नवीन कुमार और निगनेम यस है यस का जन 8 जनवरी 1986 को करनाटका में हुआ था और 2022 के हिजाब से इनकी एज 36 है यस बचपन से ही एक्टिंग के सोग एकते थें उनका पढ़ाई लिखाई में थोड़ा भी मन नहीं लगता था और यस अपने स्कूल के ड्रामा कॉमपटिशन में हमेशा हिस्सा लिया करते थे यस को एक्टिंग इतना ज़्यादा पसंद था कि 10 के बाद पढ़ाई छोड़ने का आभी फैशला कर लिया लेकिन जब यह फैशला अपने पिता जी को बताएं तो उनकी पिता ने उनकी पढ़ाई आगे कंप्लीट करने को बोला तो अपने पिता जी कहने पर उन्होंने महा जना सोसाइटी से अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया यस पेसे से एक एक्टर और प्लीबेक सिंगर अब बात करते हैं यस के करियर के बारे में यस पढ़ाई कंप्लीट करने के बाद अपनी एक्टिंग को और इंप्रूब करने के लिए उन्होंने एक एक्टिंग स्कूल को जोईन कर लिया उनकी अच्छी एक्टिंग के वज़े से उनको एक टीवी सिरियल में काम करने का मौका मिला उस टीवी सीरियल का नाम नंदा कुकुला था जो 2004 में रिलीज हुआ लेकिन यस का सपना तो मूवी में एक्टिंग करने का था काफी समय तक टीवी सीरियल में काम करने के बाद आखिरकार यस का सपना पूरा हुआ और 2007 में एक मूवी आई जंबदा होदोगी जिसमें यस को एक छोटा सा रोल प्ले करने का मौका मिला जिसमें यस ने लोगों का दिल जीत लिया जिसकारवश 2008 में एक मूवी आई मोगना मनाशू जिसमें यस को सपोर्टिंग रोल करने का मौका मिला इस रोल से उन्होंने लोगों को बहुत ज़त प्रभावित किया जिसकारवर्ष 2009 में एक मूवी आई गोकुला इस मूवी में यर्ष लीड रोल में दिखें और यह मूवी सुपर हीट रही इसके अलावा 2013 में एक गोगली मूवी आई जो बॉक्स अफिस पर आते ही धूम बचा दी और यह मूवी बॉक्स अफिस पर 25 क्रॉन का बिजनेस की फिर आगे चलके 2018 में एक मूवी आई केजी अफ शेप्टर वन इस मूवी की विशह में आप लोगों को बताने की ज़वरत ही नहीं है इस मूवी के बाद यहस की फैन फॉलोइंग इतना बढ़ गई कि पूरे कर्णा इंडिस्टिर से लेके पूरे इंडिया में रॉकी सूपरस्टा यहस के नाम से सेमस हो गए और देखते देखते यहस हाईएस्ट पेड एक्टर में से एक बन गए इस मूवी से यहस की फैन फॉलोइंग बहुती ज़ादा बढ़ गई यह मूवी बॉक्स अफिस पर धाईस अकॉर्ण की बिजनेस की थी अब बात करते हैं एवार्ट्स के बारे में यहस को टोटल वीन्स की संख्या एट है और टोटल नॉमिनेशन की संख्या नाइन है अब देखते हैं यहस की फैमिली के विशाय में यहस की पिता का नाम अरुन कुमार और माता का नाम पुष्पा है यस की एक बहन है जिसका नाम नंदनी और यस की वाइफ का नाम रादिकाप पंडित है यस की बेटे का नाम आयूश और बेटी का नाम आया है अब बात करते हैं यस के इंकम के विशे में यस प्रिजन टाइम में एक मूवी के लिए 25 करोण चार्ज करते हैं यस की जादतर इंकम ब्रेंट इंडोरासमेंट से आती है जिसके लिए वो लगबग 60 लाग से 70 लाग रुपे चार्ज करते हैं अब बात करते हैं यस के नेट वर्थ के विशे में यस का टोटल नेट वर्थ 7 मिलियन डॉलर है बात करें इंडिया रुपीज में तो यस का टोटल नेट वर्थ 3 पन करोड है अब बात करते हैं यस के कार कलेक्शन की बसे में यस के पास मर्सडीज बेंच GLS 350D है जिसकी कीमत 90 लाग है और यस के पास एक मर्सडीज बेंच GLE 400 है जिसकी कीमत 80 लाग है इसके अलावा यस के पास BMW 520D है जिसकी कीमत 65 लाग है और यस के पास एक मर्सडीज बेंच E है जिसकी कीमत 50 लाग है इसके अलावा यस के पास एक Audi A6 है जिसकी कीमत 60 लाग है पता नहीं दोस्तों मैं अपनी इस वीडियो से आप लोग को प्रभावित कर पाया या नहीं कर पाया पर मैंने अपनी ओर से पूरी कोसिस की है अगर वीडियो थोड़ी पी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करती चीगा